CEC Gurukul के प्राचीन भारतीय इतिहास के ऊपर हो रहे इस लेक्चर सीरीज में आप सबों का स्वागत। और आज जिस विषय पर हम यह चर्चा कर रहे हैं उसका संदर्भ दक्षिण भारतीय इतिहास से है और कालखंड के दृष्टिकोण से यह गुप्तोत्तर काल का कालखंड है, यानी आप मोटे तौर पर इसे छठी शताब्दी के मध्य से लेकर आठवीं शताब्दी के मध्य तक का कालखंड मान सकते हैं। तो छठी शताब्दी मध्य से या 550 ईस्वी से लेकर 750 या 800 ईस्वी तक जो राजनीतिक अवस्था यहाँ व्याप्त रही उसकी चर्चा हम कर रहे हैं। और हम सभी जानते हैं कि इस समय जो दक्षिण भारतीय राजनीति में राजनीतिक शक्ति के तौर पर जो दो बड़े डायनेस्टीज व्याप्त हैं वो है चालुक्य और पल्लव। और जो राष्ट्रकूट और चोल, पांड्या, चेर वगैरह हैं इंपीरियल फॉर्म में, वो इसके बाद के हैं। तो मुख्यतः यह चर्चा चालुक्यों के बारे में है और और पल्लवों के बारे में है। पिछले चूंकि इसकी चर्चा हम दो खंडों में कर हम हमने किया है, तो पहले खंड में मैंने आपको चालुक्यों के उदय के बारे में बताया कि कैसे वो बादामी इलाके से अपना प्रभाव, राजनीतिक प्रभाव धीरे धीरे अन्य इलाकों पर बढ़ाते जा रहे हैं। वेंगी इलाका भी, वज्जी इलाका भी उनके राजनीतिक आधिपत्य का हिस्सा बना हुआ है। और कई बार पल्लव राजा कई स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस की जो की एरिया है वो चालुक्यों से भी वापस ले रहे हैं। और जब पल्लव राजाओं की हम चर्चा करेंगे तो उसको विस्तार से हम समझेंगे कि कब कुछ इलाके चालुक्यों से पल्लवों ने भी अपने अधीन किया। परंतु यह पूरा कालखंड जो है 200 वर्षों का, उसमें दोनों डायनेस्टीज काफी सघन तरीके से संघर्षरत दिखते हैं एक दूसरे के खिलाफ। और उनके जो फ्यूडेटरीज हैं, जो उनके सामंत हैं, उनमें भी कई बार डिपेंडिंग ऑन कि कौन सा पावर ज़्यादा प्रभावी सॉवरिन है, तो वो भी कई बार अपना वो पाला पलटते हुए नजर आते हैं। और यह भी संघर्ष का एक आयाम हमें इस कालखंड में दिखता है।
तो पिछली की, पिछली चर्चा के बिल्कुल कंटिन्यूटी में अगर हम चलें तो हम पाते हैं कि पुलकेशिन द्वितीय जो एक काफ़ी प्रभावी चालुक्य राजा थे, उनके कालखंड के पश्चात लगभग 1200 वर्षों, लगभग 12 वर्षों का एक इंटररेग्नम पीरियड हमें देखने को मिलता है, जहां यह संघर्ष जो चालुक्य और पल्लवों के बीच है वो थोड़ा कम है। वो एक विराम, युद्ध विराम जैसी स्थिति हमें 12 वर्षों की दिखती है। और इसके पश्चात पुलकेशिन के बेटे विक्रमादित्य प्रथम ने भी पल्लवों से पूर्व विजित क्षेत्रों को अपने अधीन किया। तो ये इंटररेग्नम पीरियड खत्म होने के पश्चात विक्रमादित्य प्रथम, जो कि एक चालुक्य राजा थे और पुलकेशिन द्वितीय के बेटे थे, उन्होंने फिर वही पुराने ढर्रे पर पल्लवों से जो संघर्ष हो रहा था और पल्लवों ने जो इलाका चालुक्यों से जीत लिया था उसे वापस जीतते हुए नजर आते हैं। और नर्मदा के उत्तर में भी चालुक्य क्षेत्रों पर लता चालुक्य का आधिपत्य हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ आप यह मान लें कि लता चालुक्य, लता शब्द एक ज्योग्राफिकल टर्म है। इस इलाके को, गुजरात के उस इलाके को हम लता कहते हैं और उस क्षेत्र पर चूंकि इनका केंद्र, चालुक्य राजनीति शक्ति का केंद्र बादामी में है, तो लता इलाके पर जो राजा यहाँ व्याप्त थे, जो युवराज यहाँ व्याप्त थे, वो उनका सीधा संदर्भ चालुक्य परिवार से ही है, परंतु उनकी एक अलग पहचान, क्षेत्रीय पहचान भी बनती जा रही है और उन्हें लता चालुक्य के नाम से भी स्रोतों में दर्शाया गया है। तो आप देखते हैं कि कैसे जब एक राजनीतिक शक्ति अपने केंद्र से अपने ज्योग्राफिकल एक्सटेंट को बढ़ाता है तो धीरे धीरे ज्योग्राफी के हिसाब से उनकी पहचान भी मॉडिफाई होती नजर आती है। तो वो उसका एक उदाहरण के तौर पर आप इसे देख सकते हैं लता चालुक्य के तौर पर। अंततः पल्लवों द्वारा बादामी पर पुनः आक्रमण हमें देखने को मिलता है और पल्लवों के द्वारा निर्मित कांची के समीप एक ग्रेनाइट शिलालेख पर इस युद्ध का वर्णन भी है, जिसमें पल्लवों के द्वारा बादामी इलाका को पल्लवों के अधीन किए जाने की बात की गई है। तो यह अपने आप में यह सिद्ध करता है कि कैसे पूरे कालांतर में 200 वर्षों के कालखंड में हमें लगातार इन दोनों पॉलिटिकल डायनेस्टीज के बीच संघर्ष का एक संघर्ष संघर्षरत मामला देखने को मिलता है। वैसे ही जो मालाबार तटीय इलाके को देखें, जो आप कह सकते हैं कि केरल इलाका है, वहां आठवीं शताब्दी के पश्चात हमें अरब व्यापारियों के आने की सूचना मिलती है और अच्छी संख्या में अरब व्यापारी यहाँ मालाबार तट पर, जो कि पेनिनसुलर India का पश्चिमी तट है, वहाँ हमें देखने को मिलता है। और ये जो अरब व्यापारी हैं, उसका उन, उनकी जो एक पृष्ठभूमि के तौर पर अगर हम चर्चा करें तो इस इलाके में मालाबार तट पर पहले ईसाई भी आकर यहाँ बस चुके थे, परंतु यह जो बसावट हो रही है अरब व्यापारियों का आठवीं शताब्दी के पश्चात मालाबार तट पर, वो रोमन जो इन्फ्लुएंस है या रोमन जो पेनिट्रेशन है India में, उनकी भांति नहीं है, क्योंकि रोमन जो पेनिट्रेशन यहाँ था वो वो स्टेबल नहीं था और वो यहाँ रहने नहीं आए थे। परंतु यहाँ अगर अरब व्यापारियों को देखें तो वो यहाँ आकर बस रहे हैं और एक सौहार्दपूर्ण वातावरण हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ एक कोई संघर्ष जैसी स्थिति हमें देखने को नहीं मिलती है मालाबार कोस्ट पर, मालाबार तट पर। और ये जो जैसे यहाँ ईसाई आकर बसे थे, वैसे ही अरब व्यापारी जब यहाँ आ रहे हैं आठवीं शताब्दी के पश्चात, और उस समय इस्लाम आ चुका था अरब में, तो उन्हें अपने धर्म के अनुरूप रहने की आज़ादी यहाँ मिलती है। ये यहीं बस भी गए और इन्हें व्यापार के लिए जो लोकल पॉलिटीज़ हैं वो ज़मीन भी मुहैया करा रहे हैं। तो कोई संघर्षरत कोई जो एक टेंशन जैसी स्थिति है वैसा नज़र नहीं आता है। हम सभी जानते हैं कि अरब में आठवीं शताब्दी सातवीं शताब्दी के आसपास इस्लाम का प्रभाव बढ़ चुका था, इस्लामाइज्ड हो चुका था यहाँ की पॉलिटी और डेमोग्राफी, और जैसे जैसे इस्लाम का प्रभाव और आक्रमण पर्शिया यानी ईरान, प्रेजेंट डे ईरान पर हमें देखने को मिलता है, तो वहाँ जो ज़ोरास्ट्रियन रिलीजन के जो लोग थे उन्हें इस्लामाइज किया गया और कुछ लोग ज़ोरास्ट्रियंस अलग अलग इलाकों में वहाँ से भागकर बसते हुए नजर आते हैं। और इसी ढंग से तत्पश्चात हम देखते हैं कि पर्शिया इलाका भी इस्लाम के द्वारा कॉन्कर कर लिया गया वहाँ और वो इस्लामाइज्ड हो गया। परंतु चालुक्यों के समय में, और यही वो कालखंड है कि चालुक्यों के समय में पर्शिया से आए इन लोगों को आश्रय दिया गया और ये जो पर्शियंस जो यहाँ आए, ज़ोरास्ट्रियन धर्म का वो पालन करते थे, उन्हें व्यापारिक गतिविधियों में काफी स्वतंत्रता दी गई और उन्हें ही हम आज पारसी के तौर पर, चूंकि वो पर्शिया से आए थे तो पारसी के तौर पर जानते हैं। आज भी पारसी समुदाय व्यापार में काफी सघन तरीके से वो इंगेज्ड होते हैं। परंतु पश्चिमी चालुक्य इलाका जो है वहां हमें विक्रमादित्य द्वितीय का कार्यकाल देखने को मिलता है 733 से 747 ईस्वी तक। और पश्चिमी चालुक्य इलाका जो है वहां जो जिस लता चालुक्य जैसे जिसकी चर्चा हम लोगों ने की, वहां अब सिंध में भी अरबिक इन्वेजन हो चुका है, भारतीय उपमहाद्वीप की बात करें तो। और सिंध में आए अरब जो कि 8वीं शताब्दी में यह घटना होती दिखती है, तो अरब के सिंध तक आ जाने के पश्चात उनका उनके अरब आक्रमण का एक खतरा पश्चिमी चालुक्य इलाकों पर भी या लता चालुक्य इलाकों पर भी मंडरा रहा था। और it goes to the credit of the rulers of Lata Chalukya dynasty कि वो अरब के खतरे का तो सफल सामना उन्होंने किया ही और अरब शक्ति को जो लता चालुक्य इलाका है उसमें काबिज नहीं होने दिया, उन्हें सिंधु तक ही, सिंध इलाके तक ही सीमित रखा। परंतु इसी दौरान दक्षिण में जो पश्चिमी इलाका है उससे इतर दक्षिणी इलाके में चालुक्यों के एक सामंत दंतिदुर्ग ने चालुक्यों के विरुद्ध युद्ध छेड़ दिया और चालुक्य राजा कीर्तिवर्मन को हराकर सात सौ सत्तावन ईस्वी में उन्होंने राष्ट्रकूट वंश की नींव रखी। तो जैसा हम देख सकते हैं कि 8वीं शताब्दी के मध्य तक अब जो चालुक्य प्रभाव है राजनीति, दक्षिण भारत की राजनीति पर, वो खत्म हो रहा है। अरबों के आने से नहीं, बल्कि एक एक सामंत जो कि चालुक्यों के अधीन थे, दंतिवर्मन ने खुद जब मौका देखा कि संभवतः उनका ध्यान अरबों को रोकने में है या अन्य चीजों में है या वो शक्ति जो है वो थोड़ी ढीली पड़ रही है, तो ऐसी अवस्था में दंतिदुर्ग ने चालुक्यों के विरुद्ध युद्ध छेड़ दिया और चालुक्य राजा कीर्तिवर्मन को हराकर उन्होंने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की दक्षिण भारत में। और तो ये मोटे तौर पर चालुक्य प्रभाव की चर्चा रही। और अगर आप पल्लवों की बात करें और गुप्तोत्तर काल में दक्षिण भारत की राजनीति में पल्लव की चर्चा किए बिना आप छठी, सातवीं और आठवीं शताब्दी की राजनीतिक अवस्था को नहीं समझ सकते समझ सकते। अगर उनके पल्लवों की उत्पत्ति के बारे में बात करें तो काफी मिस्टिफाइड सिनेरियो है और काफी क्लेम्स और काउंटर क्लेम्स हैं, तो बड़ा क्लियर कोई अकाउंट नहीं है उनकी ओरिजिन का। आ, कुछ लोग ऐसा मानते हैं, कुछ इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि संभवतः वो पार्थियन थे और पहलवा जो कि पश्चिमी भारत से पूर्वी तट पर शक सातवाहन युद्ध के दौरान आए थे, वही आगे जाकर पल्लव शासक के तौर पर हमें देखने को मिलते हैं। तो जो शक सातवाहन कॉन्फ्लिक्ट है उसमें जो पहलवाज या पार्थियंस का उल्लेख हमें मिलता है, कई इतिहासकार मानते हैं कि यही ओरिजिन है, यही इथनिक ओरिजिन है पल्लवों का, और दूसरी शताब्दी में पहला रेफरेंस हमें मिलता है। और जब छठी शताब्दी, सातवीं शताब्दी के संदर्भ में पल्लव के तौर पर जिन्हें हम जानते हैं, राजाओं के तौर पर जानते हैं, वो मूलतः इसी मूल के थे। हालांकि इसके ऊपर कोई सहमति नहीं है इतिहासकारों की, ये एक मत है। वैसे ही इतिहासकारों में एक मत यह भी है कि जो वेंगी इलाका है, जो कृष्णा गोदावरी डेल्टा जिसकी बात मैंने की, और एग्रीकल्चरली काफी फर्टाइल इलाका है और इसे राइस बोल ऑफ India भी माना जाता है, उस इलाके की एक जनजाति के तौर पर भी इनकी उत्पत्ति के तौर पर एक विचार रखा जाता है। इसके अलावा कई लेजेंड्स हैं, आप कह सकते हैं कई कहानियां हैं, उसे ऐतिहासिक कसौटी पर उसका सत्यापन कर पाना मुश्किल रहा है अब तक, लेकिन इस तरह की लेजेंड्स भी हैं कि एक राजा था, एक राजकुमार था, उसे एक नागा राजकुमारी से प्रेम हुआ और उसके बाद वो एक, आप कह सकते हैं कि अप्सरा थी और धरती पर नहीं रह सकती थी। तो जब उनसे वो दूर जाने की बात हुई तो पल्लव युवराज ने नागा राजकुमारी को, जो कि एक अप्सरा थी, उन्हें कहा कि आप हमारे बच्चे को एक जो पल्लव है, यानी कि पत्ते या पेड़ का जो हिस्सा है जिसे हम पल्लव कहते हैं, उससे बांध कर लटका दीजिए तो उसे देखकर मैं पहचान पाऊंगा कि ये हमारा बेटा है। और इसी के तौर पर जो एक ओरिजिन स्टोरी है, लेजेंड्स है पल्लव के अर्ली डेज की, तो एक कहानी यह भी है। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि दो कम्युनिटीज के बीच जो एक मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप है उसको वैध करार देने के लिए हो सकता है कि इस तरह की लेजेंड्स तैयार की गई हों, और इस तरह के लेजेंड्स प्राचीन भारतीय परंपरा में हमें कई देखने को मिलते हैं। इन सभी ओरिजिन स्टोरीज से इतर अगर हम बिल्कुल ठोस ऐतिहासिक पटल पर पल्लवों को समझने की कोशिश करें तो अभिलेखों में, पल्लव अभिलेखों में सबसे पहले अगर हम क्रमिक तरीके से देखें तो पल्लव अभिलेख सबसे पहले प्राकृत भाषा में हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद संस्कृत के शब्द, संस्कृत भाषा के शब्द ज़्यादा हमें पल्लव इंस्क्रिप्शंस में देखने को मिलते हैं, और उसके पश्चात संस्कृत और तमिल दोनों भाषाओं के शब्द पल्लव अभिलेखों में हमें देखने को मिलते हैं। तो यह भी अपने आप में एक क्रमिकता को, एक क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस को दर्शाता है कि संस्कृत ट्रेडिशन या संस्कृत कल्चर से उनकी शुरुआत हो रही है, इसके पश्चात प्राकृत कल्चर से इनकी शुरुआत हो रही है, उसके बाद उसे संस्कृत का प्रभाव या आप कह सकते हैं वैदिक ब्राह्मणिज्म का प्रभाव इन पर भारी तरीके से देखा जा सकता है। और उसके बाद संस्कृत और तमिल दोनों भाषाओं के मिश्रित तौर पर इनके अभिलेखों में जगह मिलती हमें दिखती है। प्राकृत अभिलेखों में संभवतः पल्लव एक स्थानीय वंश थे, संभवतः उस समय वो राजवंश अपने आप को नहीं कह सकते थे, लेकिन इनका जुड़ाव कांचीपुर कांचीपुरम इलाके से था और 200 ईस्वी से 575 ईस्वी तक के जो अभिलेख हैं जिनका संदर्भ पल्लव परिवार से हो सकता है, वो मूलतः प्राकृत भाषा में ही लिखे हुए मिलते हैं। इसके पश्चात यानी 575 ईस्वी से लेकर 800 ईस्वी तक का जो कालखंड है इसे इतिहासकार इंपीरियल पल्लव का फेज मानते हैं, और इस समय में उन्होंने अपनी इंपीरियल स्टेटस को एसर्ट किया। अब वो एक कोई सबसर्वियंट फ्यूडेटरी के तौर पर नहीं है या किसी स्थानीय प्रभावी परिवार के तौर पर नहीं दिखते हैं, बल्कि एक सॉवरेन के तौर पर, एक एक इंपीरियल पावर के तौर पर दिखते हैं। और यही वो समय है 575 से 800 ईस्वी तक का, जब हमें पल्लव पावर का आधिपत्य तमिलनाडु क्षेत्र पर भी बनता दिखता है। कांचीपुरम से फैलाव, राजनीतिक फैलाव इनका हो रहा है। और इसी के लिए कई इतिहासकार पल्लवों को पहला तमिल राजवंश भी मानते हैं कि जिनकी जड़ें उत्तर भारत से नहीं बल्कि इन्हीं इलाके से, यानी कि स्थानीय इलाके से, कांचीपुरम इलाके से ही है। तो इसे पहला तमिल राजवंश के तौर पर भी मान्यता दी जाती है। कई इतिहासकार इसे वैदिक ट्रेडिशन का आप कह सकते हैं कि उदाहरण के तौर पर भी वो देखते हैं, क्योंकि संस्कृत शब्द काफ़ी प्रचुर मात्रा में खास कर कर शुरुआती दौर के पल्लव अभिलेखों में हमें देखने को मिलता है। बाद के पल्लव शासक में हमें सिंह विष्णु का रेफरेंस मिलता है 575 से 600 ईस्वी तक के कालखंड में। और इन्होंने चोल और पांड्य राजाओं से भी युद्ध किया। कावेरी डेल्टा तक इनका प्रभाव बढ़ता हुआ हमें देखने को मिलता है। महाबलीपुरम स्थित आदिवारह मंडप, जो कि एक गुफा मंदिर है, वहां इनकी एक मूर्ति भी इम्बॉस्ड है, यानी दीवार पर उभार कर एक मूर्ति के तौर पर संभवतः सिंह विष्णु की प्रतिमा लगी हुई है, जो कि उनके बढ़ते राजनीतिक और उनके वर्चस्व को निश्चित रूप से दर्शाता है। इसके पश्चात पल्लव शासक के तौर पर हमें महेंद्र वर्मन दिखते हैं 600 से 630 ईस्वी तक, और महेंद्र वर्मन निश्चित रूप से सबसे प्रतिष्ठित पल्लव राजा थे। और एक एक परंपरा के अनुसार शुरुआती दौर में महेंद्र वर्मन का संबंध जैन धर्म से रहा और उसके पश्चात वो एक शैव भक्त के तौर पर हमें नजर आते हैं राजा के तौर पर। और इस इस ट्रांजिशन में जैन से शैव भक्त होने की प्रक्रिया में अपार का, जो कि भक्तिकाल की अगर हम चर्चा करें तो कई भक्ति सेंट्स हैं, तो अपार के द्वारा संभवतः यह परिवर्तन किया गया। महेंद्र वर्मन हर्षवर्धन के समकालीन थे और महेंद्र वर्मन एक राजा के तौर पर, एक पल्लव राजा के तौर पर नाटक में काफी उनकी रुचि थी, संगीत में उनकी काफी रुचि थी, कविता लिखने और सुनने में उनकी काफी रुचि थी। Matta Vilas Prahasan, the delight of the drunkards, यह जो कृति है, यह जो रचना है, वह भी महेंद्र वर्मन के द्वारा ही की गई। पदुकोटा संगीत अभिलेख में भी इनका हस्तक्षेप है और महाबलीपुरम स्थित जो रॉक कट टेम्पल्स हैं उनके निर्माण में भी महेंद्र वर्मन का योगदान काफी महत्वपूर्ण रहा है। और ये सभी इस समय की जो आर्किटेक्चरल स्पेसिमेन हैं उसके बहुत अच्छे उदाहरण हैं। तो आप देख सकते हैं कि कैसे अब राजा के द्वारा लंबी अवधि तक अपने वर्चस्व और प्रभाव को दर्शाने के लिए बड़े ड्यूरेबल मटेरियल को यूज कर कर ग्रेनाइट रॉक, जो कि काफी काफी ठोस पत्थर माना जाता है, उसको काट कर मंदिर बनाने की जो परिपाटी है वो शुरू हो रही है पल्लवों, पल्लव राजाओं के द्वारा। महेंद्र वर्मन के काल में चालुक्यों से युद्ध चलता रहा और वेंगी इलाका पर पूर्वी चालुक्यों का आधिपत्य संभवतः महेंद्र वर्मन या उनके आसपास के समय में ही होता दिखता है। इसके पश्चात नरसिंह वर्मन प्रथम 630 से 660 ईस्वी तक शासन करते नजर आते हैं इस इलाके में। इन्हें महामल्ल भी कहा जाता है, कई स्रोतों में इन्हें महामल्ल की संज्ञा भी दी गई है। और इन्होंने वातापी को अपने अधीन किया था और यानी कि चालुक्य का जो केंद्र था उसको चालुक्य राजा को हराकर इन्होंने वातापी इलाका को पल्लव के अधीन लिया था और इसी के लिए इन्हें वातापी कोंदन भी कहा जाता है। These are some of the titles that were used by different Pallava kings. Pulakeshin द्वितीय के विरुद्ध संघर्ष में जो सीलोन यानी श्रीलंका इलाका है वहां के राजकुमार मनवर्मन से इन्होंने सहायता ली और मनवर्मन को सीलोन का राजा बनाने में भी इनका हस्तक्षेप रहा। वहां इन्होंने काफी उन्हें मदद की। वेनसांग 642 में जो चाइनीज ट्रैवलर हैं बुद्धिस्ट लीनिंग के, वो इनके कार्यकाल में दक्षिण भारत में भी वो कांचीपुरम जैसे इलाके में घूमते नजर आते हैं और उनके द्वारा कांचीपुरम का एक बड़ा विस्तृत शानदार वर्णन हमें वेनसांग के अकाउंट में देखने को मिलता है। महाबलीपुरम के जो आइकॉनिक रथ टेम्पल्स हैं, रथों का निर्माण भी पल्लवों के समय ही होता दिखता है। महावंशा में जो कि एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है महावंश, उसमें हमें नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा सीलोन समुद्री अभियानों का उल्लेख मिलता है। तो कैसे पल्लव राजा जो श्रीलंका इलाका है वहां मैरीटाइम इंटरवेंशन कर रहे हैं वो हमें देखने को मिलता है। परमेश्वर वर्मन एक अन्य पल्लव राजा हैं 670 से 680 ईस्वी के कार्यकाल में, और इस समय में कांची पर चालुक्यों का कब्जा होता दिखता है। कई शिव मंदिरों का निर्माण भी परमेश्वर वर्मन के काल में ही होता दिखता है। नरसिंह वर्मन द्वितीय 680 से 720 ईस्वी तक राजा के तौर पर, पल्लव राजा के तौर पर इस इलाके में है और राजसिम्हा के नाम से भी ये प्रचलित थे नरसिंह वर्मन द्वितीय। और कांची वापस पल्लवों के अधीन आ चुका था इनके कार्यकाल में। तो जो चालुक्यों से एक अपमैनशिप जो है, मिलिट्री अपमैनशिप, वो नरसिंह वर्मन द्वितीय करते दिखते हैं। और फिर नौवीं शताब्दी तक पल्लवों की शक्ति इस इलाके में, कांचीपुरम और दक्षिण भारतीय इलाके में, जैसा कि चालुक्यों के संदर्भ में भी हमने देखा, वो काफी क्षीण होती नजर आती है और नौवीं शताब्दी तक पल्लवों की शक्ति लगभग खत्म सी हो चुकी थी दक्षिण भारतीय राजनीति में। और इसके पश्चात का जो समय है वो राष्ट्रकूट, चोल, चेर, पांड्या कॉन्फ्लिक्ट का इस दक्षिण भारत में हमें देखने को मिलता है। तो यह एक मोटे तौर पर एक रूपरेखा है राजनीतिक अवस्था की, गुप्तोत्तर काल की, दक्षिण भारतीय जो ज्योग्राफी है उसके संदर्भ में। धन्यवाद।